खूब अंग्रेजी सीख ली और बोलने भी लगे, पर टूटी फूटी बोल रहे हैं। सामने वाले को समझ आ जाता है कि अभी सीख ही रहे हैं, पर सच्चाई तो ये है कि आप सीख चुके हैं। तो कमी कहाँ पर आ रही है भाई? कमी आ रही है कि आपकी अंग्रेजी में, आपकी सीखी हुई चीजों में जान नहीं है। तो आज मैं आपको पंद्रह ऐसे शब्द कराऊंगी जो अंग्रेजी बोलने के लिए वाक्यों में जान डाल देती है और बिल्कुल आपके वाक्य हो जाते हैं फ्रेश, तरोताजा, और आपकी अंग्रेजी भी होती है सुपर्ब और नंबर वन। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। नमस्कार, मैं हूं प्रीति मैम और आप देख रहे हैं बी बैंकर। आज की क्लास को शुरू करने से पहले, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ऐसे शब्द कराऊंगी जो वाक्यों में जान डाल, डाल देते हैं, तो जरा आप भी मेहनत करिए और जान डाल दीजिए इस क्लास में। इस चैनल को करके सब्सक्राइब, क्लास को करके लाइक और बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। साथ ही टेलीग्राम पर आ जाइए ताकि रोज की क्लासेस आपको टाइम पर मिलती रहें। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास का सफर, जिसमें मैं कराऊंगी आपको पंद्रह ऐसे शब्द जो आपकी अंग्रेजी में जान डाल देंगे। शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहला शब्द जो है वो है कैन, सी ए एन पढ़ते हैं इसको। क्या? कैन। क्या पढ़ते हैं? कैन पढ़ते हैं इसको। इसका जो अर्थ होता है सीधे तौर पर होता है सकता हूं, सकता है, सकती है, सकते हैं। इन ये चारों ही आपको दिख जाएंगे। जैसे सकता हूं की जहां तक बात है तो इसको आप पढ़ के समझ सकते हैं कि या ये किसी कोई एक इंडिविजुअल अपने लिए यूज करेगा, सकता है किसी और के लिए यूज करेगा, सकती है ये किसी फीमेल के लिए यूज करेगा, और सकते हैं ये किसी थर्ड पार्टी के लिए यूज करेगा। तो इन चारों ही केसेस में आप कैन का इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे इस्तेमाल करेंगे उसके पहले ये जानना जरूरी है कि कैन का इस्तेमाल आखिर वाक्य में पर्पस क्या है कैन का, क्यों, मतलब जब तक आप ये क्यों नहीं जानेंगे तब तक आपके वाक्यों में जान कैसे आएगी। तो क्यों जानने की ही आज की क्लास है। तो ये जो है कैन जो है वो ऐसे वाक्यों में इस्तेमाल करेंगे जो योग्यता दिखाता हुआ होगा, एबिलिटी दिखाता हुआ होगा, सक्षमता दिखाता हुआ होगा। यानी कि कोई एक ऐसा वाक्य जो किसी के योग्यता के बारे में बात कर रहा हो, उसकी एबिलिटी के बारे में बात कर रहा हो, ऐसे वाक्यों के अनुवाद में आपको इस्तेमाल करना है शब्द कैन का। जैसे वे अंग्रेजी बोल सकते हैं, दे कैन स्पीक इंग्लिश। यहां पर आप किसी थर्ड पार्टी की एबिलिटी की बात कर रहे हैं, राइट। वे अंग्रेजी बोल सकते हैं, दे कैन स्पीक इंग्लिश। वह तैर सकती है, शी कैन स्विम। आप उसके टैलेंट की, उसकी एबिलिटी की बात कर रहे हैं। अब देखिए, तैर पाना हर किसी के बस की बात तो होती नहीं, पर किसी को अगर तैरना आता है, वो तैर सकती है या सकता है, तो ये सीधे तरीके से क्या हो जाएगी, एबिलिटी हो जाएगी, है ना। शी कैन स्विम, तो यहां पर कैन का इस्तेमाल हुआ। आगे बढ़ते हैं दूसरे नंबर के शब्द की ओर। पंद्रह शब्द कराने वाली हूं, पहला करा दिया, दूसरे की ओर आगे बढ़ रहे हैं। अगला शब्द है मे, एम ए वाई मे। अगेन से बता दूं, ये अप्रैल और मई वाला मे नहीं है, ये है शब्द हमारा जिसको पढ़ते हैं मे। उच्चारण बिल्कुल वही महीने वाले का होगा और स्पेलिंग भी जो है लगभग सेम होती है, लेकिन इसका इस्तेमाल जो है वो थोड़ा अलग हो जाता है। जैसे इसका जो अर्थ होता है वो होता है सकता हूँ, सकता है, सकती है, सकते हैं। ये चार इसके अर्थ होते हैं। अगेन, सकता हूँ आप अपनी बात करते हैं, सकता है, सकती है किसी और की बात करते हैं, सकते हैं थर्ड पार्टी की बात करते हैं। तो फिर इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं? इस्तेमाल से पहले हम लोग को क्या जानना है? हम लोग को जानना है क्यों, जो आपके वाक्यों में डालेगी जान। तो वाक्यों में आप मे का इस्तेमाल क्यों करें या कहाँ करें, तो ये समझने के लिए आपको जानना जरूरी है कि मे का स्पेसिफिकली इस्तेमाल किस लिए होता है। तो ध्यान रखिए, मे शब्द का इस्तेमाल आप वैसे वाक्यों में करेंगे जो वाक्य में संभावना दिखाता हुआ वाक्य हो, यानी कि मे का जैसे ही आप इस्तेमाल करते हैं वाक्य में, यह वाक्य में संभावना यानी कि पॉसिबिलिटी को दिखाता है, सबसे पहली बात। दूसरा, अनुमति लेते हुए, परमिशन लेने हुए वाले वाक्य में दिखाता है, या अनुरोध या रिक्वेस्ट करते हुए वाक्यों में इसका इस्तेमाल होता है। आ गई बात समझ कि मे कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है, कहाँ कहाँ संभावना, अनुमति, अनुरोध, पॉसिबिलिटी, परमिशन, रिक्वेस्ट, इन तीनों ही जगहों पर आपको इस्तेमाल करना है शब्द मे का। हमें देर हो सकती है, वी मे बी लेट। हमें देर हो सकती है, वी मे बी लेट। अब यहाँ पर क्या है, मान के चलिए आप कहीं से कहीं जाने के लिए निकले हैं, ठीक है, और आपने कैलकुलेट कर लिया था कि एक घंटे में पहुंच जाएंगे, पर सडनली कुछ ऐसा हुआ कि रास्ते में आपको बहुत ट्रैफिक मिल गया। तो आपको तो नहीं पता था ना कि ट्रैफिक मिलने वाला है, और आप जहां पहुंचने वाले हैं वहां कॉल करके क्या बोलेंगे आप कि हमें देर हो सकती है। लेकिन जैसे ही आपने कॉल कट किया, पता चला ट्रैफिक खुल गया। अब तो देर नहीं होगी ना, लेकिन उनको कह दिया आपने कि देर हो सकती है। तो जब आपने ये कहा कि हमें देर हो सकती है, तब आपने एक संभावना जताई कि क्योंकि अभी ट्रैफिक है तो देर हो सकती है, वी मे बी लेट, पॉसिबिलिटी, संभावना। तो यहां पर इस्तेमाल हुआ मे शब्द का। क्या मैं आपकी सहायता कर सकता हूं, मे आई हेल्प यू. अगला हमारे पास ये क्वेश्चन है और मे का इस्तेमाल है। समझिए, कोई बिजी है रास्ते में, कुछ कर रहा है, है ना, सामान में कुछ ढूंढ रहा है या वो किसी चीज को देख रहा है, तो आप उनसे जाकर के सीधे सीधे, आपको पता तो नहीं है ना वो व्यक्ति क्या कर रहा है, तो आप उनको परेशान देख करके जाकर के पूछेंगे पहले कि क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ, मे आई हेल्प यू. यहाँ पर क्या कर रहे हैं आप, परमिशन मांग रहे हैं, परमिशन मांग रहे हैं, मे आई हेल्प यू. अच्छा, आगे बढ़ते हैं और तीसरे शब्द की ओर बात करते हैं। अच्छा, एक और चीज मैं आपको बता दूं, अगर यहीं पर ये वाक्य ऐसा रहता कि क्या मैं अंदर आ सकता हूं, मे आई कम इन, ये भी सवाल है, लेकिन यहां पर आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं, अनुरोध कर रहे हैं कि प्लीज अंदर आने दो ना, है ना, मे आई कम इन, क्या मैं अंदर आ सकता हूं, मे आई कम इन, आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं। तो ये तीनों इस्तेमाल हो गए मे के, ठीक है।
तीसरे शब्द की ओर बढ़ते हुए तीसरा शब्द है could, C O U L D, could, और एल जो है उच्चारण के वक्त एल जो है वो साइलेंट रहता है, इसी के वजह से इसको कुड पढ़ते हैं। इसका अर्थ होता है सका, सकी, सके या फिर पाया, पाई, पाए। इन सारे के जगह पर आप अनुवाद में कुड का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। क्या दिखेगा वाक्य के अंत में? सका, सकी, सके, नहीं तो पाया, पाई, पाए, ये दिखेगा आपको। अच्छा, अगेन से रीजन जानना जरूरी है, जान डालने के लिए फैक्टर जानना जरूरी है ना आखिर कि कैसे ज-, आप इसको इस्तेमाल करेंगे किन वाक्यों में कि आपके अंग्रेजी के वाक्यों में जान आ जाएगी। तो कुड का इस्तेमाल करने से पहले भी इस बात का ध्यान रखें कि यह वाक्य में भूतकाल की योग्यता या सजेशन यानी कि सुझाव को दिखाता है, यानी कि भूतकाल की योग्यता, पास्ट एबिलिटी या सुझाव यानी कि सजेशन को दिखाता है। क्या है इसका अर्थ? एग्जाम्पल्स देखिए, बहुत बेहतरीन तरीके से समझ आएगा। वह नहीं जा सका, ही कुड नॉट गो। वह नहीं जा सका, ही कुड नॉट गो। ये कैसा लाइन है, ये कैसे दिखाता है कि यहां पर कुड का इस्तेमाल होगा? समझिए, कुड जो है वो पास्ट की एबिलिटी को दिखाता है, राइट। अगर आप किसी की शादी, शादी में जाने वाला, आपका कोई मित्र किसी की शादी में जाने वाला था और आपने पूछा किसी अपने और मित्र से कि क्या वो गया था, उसने जवाब दिया नहीं, वह नहीं जा सका। तो अब शादी वाली जो घटना है वो पास्ट में हुई ना, आज की तो नहीं है, वो पिछले, वो बीत गई वो घटना, लेकिन उसकी एबिलिटी थी कि वो नहीं जा सका। मतलब एबिलिटी हमेशा जो है वो पॉजिटिव हो या ज़रूरी नहीं है। एबिलिटी तो एबिलिटी होती है ना, मतलब क्षमता तो क्षमता होती है, किसी के पास होती है किसी की नहीं होती है। क्षमता पॉजिटिव नेगेटिव दोनों होती है। कोई काम आप कर पाए तो वो पॉजिटिव आपकी एबिलिटी हो गई, कोई काम आप नहीं कर पाए तो वो नेगेटिव में चला गया, राइट। ये समझ में आ गई बात? अच्छा, वो नहीं जा सका, ही कुड नॉट गो, तो ये क्या है, उसकी पास्ट एबिलिटी है कि वो नहीं कर सका उस काम को। आगे बढ़ते हैं, हम अच्छे से पढ़ाई कर सके, वी कुड स्टडी वेल, हम अच्छे से पढ़ाई कर सके, वी कुड स्टडी वेल, यहाँ पे भी सेम है, है ना, पास्ट की ही बात हो रही है। बढ़ते हैं आगे चौथे शब्द की ओर, जो कि है could be, C O U L D, could, और साथ में लग गया बी। काफी यूनिक इस्तेमाल है, चलिए देखते हैं। सबसे पहले अर्थ जानिए। हो सकता था या हो सकता है, समझने वाली बात है। हो सकता था ये काफी वाइडली इस्तेमाल होता है कुड बी के लिए।
पर कुड बी का इस्तेमाल हो सकता है के रूप में भी होता है तब जब वाक्य में पॉसिबिलिटी की बात हो, ठीक है, संभावना की बात हो, पॉसिबिलिटी की बात हो। जैसे वह अस्पताल में हो सकता है, he could be in the hospital. अगर आप टीवी देखते होंगे तो आपको पता होगा, जब नॉर्मली किसी कोई लापता हो जाता है तो लोग हॉस्पिटल्स में सर्च करते हैं, है ना। क्या बातें करते हैं कि यहाँ चेक कर लिया, वहां चेक कर लिया, वो अस्पताल में हो सकता है, he could be in the hospital, ठीक है। तो क्या संभावना जता रहे हैं, आप श्योर नहीं है कहाँ है, तो he could be in the hospital. वह बीमार हो सकता था, he could be sick. वह बीमार हो सकता था, उसने इतना भीगा बारिश में, इतना भीगा कि वो बीमार हो सकता था, he could be sick, right. चलिए आगे बढ़ते हैं पांचवें शब्द की ओर, जो कि है might, M I G H T, might. और इसका अर्थ होता है शायद सकता है, शायद सकती है, शायद सकते हैं। समझने वाली बात है कि ये जो बीच में ब्लैंक डाला हुआ है ये किस काम का है। तो ये जो बीच में ब्लैंक है वो वाक्य के दूसरे शब्दों के लिए है, जो वाक्य को कंप्लीट करने के लिए यहाँ पर फिल हो जाएंगे। कैसे, चलिए दिखाते हैं। उसके पहले ये जान लीजिए कि माइट का इस्तेमाल पॉसिबिलिटी दिखाता है, वाक्य में संभावना को दर्शाता है। चलिए कैसे दिखाता है वो देखते हैं। शायद बारिश हो सकती है, it might rain. शायद बारिश हो सकती है, it might rain. उन्हें शायद देर हो सकती है, they might be late. उन्हें शायद देर हो सकती है, they might be late. बढ़ते हैं आगे अगले शब्द की ओर, छठे नंबर शब्द की ओर। पंद्रह शब्द कराने हैं, सिक्स्थ नंबर अभी चल रहा है। चलिए देखते हैं अगला शब्द है will, W I double L will, जिसका अर्थ होता है गा, गे, गी। और यकीन मानिए ये सबसे आसान शब्द है, गा, गे, गी। अगर आपको वाक्य के अंत में दिखे, सिंपली अनुवाद करते वक्त आप विल का इस्तेमाल कर दीजिए। वे घर जाएंगे, they will go home. वे घर जाएंगे, they will go home. मैं पढ़ाई करूंगा, I will study. मैं पढ़ाई करूंगी, I will study. Simple है, बहुत आसान है, इसीलिए कहा सबसे आसान है ये। सेवेंथ नंबर शब्द की बात करते हैं। अब सेवेंथ नंबर शब्द है would, W O U L D. पढ़ते हैं इसको वुड क्योंकि एल जो है वो साइलेंट पे है। इसका भी अर्थ होता है गा, गे, गी। ये कैसा हुआ? विल का अर्थ भी गा गे गी, वुड का अर्थ भी गा गे गी। जी बिल्कुल। क्यों? क्योंकि अब मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगी जिससे आपको ये समझ आएगा कि आपको किस वाक्य में विल का इस्तेमाल करना है और किस वाक्य में वुड का इस्तेमाल करना है। है ना मजेदार ट्रिक? चलिए देखते हैं। वुड जो है वो वाक्य में संदेह या डाउट को दिखाता है या फिर संभावना, पॉसिबिलिटी को दिखाता है। वुड ऐसे ही वाक्यों में इस्तेमाल होगा जो संदेह दिखाता हुआ होगा या पॉसिबिलिटी दिखाता हुआ होगा।
वह परीक्षा उत्तीर्ण करेगी, she would pass the exam. वह परीक्षा उत्तीर्ण करेगी, she would pass the exam. आप श्योर थोड़ी ना है, आप संभावना जता रहे हैं। पेपर हार्ड आ गया, नहीं समझ आ गया, बीमार पड़ गए तो पास नहीं ना होगा। तो आप संभावना जताई आपने कि वह एग्जाम पास करेगी, she would pass the exam. आज बारिश होगी, it would rain today. आज अब बा, बादल ऐसे थोड़ी है कि आपने स्विच दबाया और बारिश होने लगी, ऐसा तो नहीं है। बादल ने मूड बदल लिया, चल दिया किसी और के घर तरफ, तो हो सकता है ना बारिश ना हो। तो आप संभावना जता रहे हैं आज बारिश होगी, इट वुड रेन टुडे. आठवां नंबर शब्द की ओर बढ़ते हुए वो है would be, W O U L D, would. उच्चारण विल बी सेम, इस्तेमाल होगा अब बी के साथ, बी ई बी। इसका अर्थ होता है रहे होंगे, रहे होगे, रही होगी या रहा होगा, ये ऐसे इस्तेमाल होता है। वह आ रहा होगा, ही वुड बी कमिंग। वह आ रहा होगा, ही वुड बी कमिंग। वे लोग पढ़ रहे होंगे, दे वुड बी स्टडिंग। वे लोग पढ़ रहे होंगे, दे वुड बी स्टडिंग। बढ़ते हैं आगे नौवें शब्द की ओर। नौवां शब्द है हमारे पास shall, S H A double L पढ़ते हैं इसको शैल, और इसका अर्थ होता है गा गे गी। ये एक और कंफ्यूज करने वाली बात मैम ने बता दी, अब आप यही सोच रहे हैं क्योंकि विल का इस्तेमाल गागेगी, वुड का इस्तेमाल गागेगी, शैल का इस्तेमाल भी गागेगी। चलो भाई विल और वुड में तो मैम ने ट्रिक बता दिया कि ऐसे करेंगे, शैल का क्या करेंगे बताती हूँ ना। शैल का इस्तेमाल आप नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे तो जानना क्यों जरूरी है भाई? जानना बहुत जरूरी है क्योंकि नॉलेज इज एवरीवेयर यूज्ड है ना। नॉलेज जो है हमेशा इस्तेमाल हो जाता है हर जगह पर, तो आपको ये इस्तेमाल जानने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि ये व्यवहारिक तौर पर अब इस्तेमाल होता ही नहीं है। Spoken English में, यानी कि जो हम लोग अंग्रेजी बोलते हैं, उसमें शैल का इस्तेमाल व्यवहारिक तौर पर अब किया ही नहीं जाता है। तो ये शब्द इस्तेमाल किया ही नहीं जाता है। ये इंफॉर्मेशन भी तो जानना जरूरी है ताकि आप इस्तेमाल करना बैठे कभी इसको और मजाक के पात्र ना बने, है ना। ये इंफॉर्मेशन तो जानना जरूरी है, इसीलिए शैल को पढ़ना भी जरूरी है कि शैल का अर्थ तो होता है गागेगी, लेकिन व्यवहारिक तौर पर अब ये इस्तेमाल नहीं किया जाता। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले शब्द की ओर, जो कि है दसवां नंबर शब्द, और वो है क्या है? वो है should. S H O U L D पढ़ते हैं इसको शुड. एल यहां पर भी साइलेंट होता है। शुड का अर्थ होता है चाहिए।
शुड का क्या अर्थ होता है? चाहिए। लेकिन ये अर्थ यहीं तक सीमित नहीं है, क्योंकि शुड जो है किसी भी वाक्य, ऐसे वाक्य में इस्तेमाल होगा जो सुझाव देने वाला हो, और नॉर्मली लोगों को सुझाव वाले वाक्य पसंद नहीं आते हैं, है ना? तो शुड वाले जो वाक्य हैं वो सुझाव दर्शाते हैं, सुझाव दिखाते हैं। जैसे उसे जल्दी उठना चाहिए, she should wake up early. अब भाई किसी को दस बजे तक सोने की आदत है, आप उसे एक दिन जाकर के कह दो कि दस बजे तक सोती हो, तुमको सुबह उठना चाहिए, जल्दी उठना चाहिए, सुबह सात ही बजे उठ जाना चाहिए, छह बजे उठ जाना चाहिए, पसंद थोड़ी आएगी वो बात, उसको सजेशन थोड़ी पसंद आएगा। तो ये सुझाव आपने दिया, इंप्लीमेंट हो ना हो बात की बात है, लेकिन सुझाव आपने दिया, तो आपने किसका इस्तेमाल किया? आपने शुड का इस्तेमाल किया। She should wake up early, उसे जल्दी उठना चाहिए, she should wake up early. उन्हें कड़ी मेहनत करनी चाहिए, दे शुड वर्क हार्ड. उन्हें कड़ी मेहनत करनी चाहिए, दे शुड वर्क हार्ड. ग्यारहवां नंबर शब्द की ओर बढ़ते हुए हमारे पास है अगला शब्द should be, S H O U L D, उच्चारण विल बी सेम, शुड साथ में लग जाएगा बी, अर्थ होता है होना चाहिए, होना चाहिए। बी का मतलब क्या होता है बताइए, जल्दी बताइए, करा चुकी हूं ऑलरेडी। हो या होना। शुड का अर्थ क्या कराया? चाहिए, तो शुड बी होना चाहिए। उसे घर पर होना चाहिए, he should be at home. उसे घर पर होना चाहिए, he should be at home. उन्हें दयालु होना चाहिए, दे शुड बी काइंड. उन्हें दयालु होना चाहिए, दे शुड बी काइंड. बारहवां नंबर शब्द की ओर बढ़ते हुए और अगला शब्द है must, M U S T, must, जिसका अर्थ होता है अवश्य चाहिए। और जब भी अवश्य लग जाता है किसी में तो पता चल जाता है ना कि काफी इंपॉर्टेंस वाला शब्द है, अवश्य चाहिए, मस्ट। ये वाक्य में दृढ़ आवश्यकता यानी कि फर्म नेसेसिटी को दिखाता है। दृढ़ आवश्यकता मतलब चाहिए, मतलब चाहिए, अवश्य चाहिए, इस्तेमाल करेंगे मस्ट। उसे अवश्य जाना चाहिए, ही मस्ट गो. उसे अवश्य जाना चाहिए, ही मस्ट गो. उन्हें अवश्य एक कार खरीदनी चाहिए, they must buy a car. उन्हें अवश्य एक कार खरीदनी चाहिए, they must buy a car. Thirteenth number शब्द की ओर बढ़ते हुए जो कि है हैव टू। हैव टू अर्थ होता है ना है, नी है, या ना पड़ता है, नी पड़ती है, दोनों ही तरीकों से इस्तेमाल होता है और इस्तेमाल हो जाता है आई, यू, वी और दे के साथ। इस्तेमाल देखें, उसके पहले अर्थ जानिए जो वाक्य में जान डालेंगे। ये वाक्य में फोर्स्ड परिस्थितियों को दिखाता है, फोर्स्ड सर्कमस्टांसेस जो होते हैं, मतलब कोई चीज नहीं करनी लेकिन करनी पड़ रही है, तो आपको फोर्स किया जा रहा है उस चीज के लिए, उस पर्टिकुलर चीज के लिए, तो उसके अनुवाद में हैव टू का इस्तेमाल होगा। मुझे जाना है, आई हैव टू गो। मुझे जाना है, आई हैव टू गो। हमें पढ़ाई करनी है, वी हैव टू स्टडी। हमें पढ़ाई करनी है, वी हैव टू स्टडी। फोर्टीन्थ नंबर शब्द की ओर बढ़ते हुए वो है हैज टू। अर्थ सेम है, ना है नी है, ना पड़ता है नी पड़ती है, इस्तेमाल बस अलग है। दैट इज इसका इस्तेमाल होगा ही, शी, इट और किसी भी नाम के साथ। उन, उसे पढ़ाई करनी है, ही हैज टू स्टडी। उसे पढ़ाई करनी है, ही हैज टू स्टडी। उसे खाना बनाना है, शी हैज टू कुक। उसे खाना बनाना है, she has to cook. Rohan को बाजार जाना है, Rohan has to go to market. Rohan को बाजार जाना है, Rohan has to go to market. पंद्रवा और आखिरी शब्द क्या है, चलिए देखते हैं। यूज्ड टू। यूज्ड टू, कोई काम किया, करता था, करती थी, करते थे, ऐसा आपको जब भी दिखे वाक्य में तो आप अश्योर्ड हो जाइए कि यूज्ड टू का इस्तेमाल होगा, लेकिन एक ट्रिक के साथ। ट्रिक क्या है? यूज्ड टू का इस्तेमाल आपको किसी भी ऐसे वाक्य में करनी है जो वाक्य क्या वर्णन करता हो, किसी पास्ट हैबिट, भूतकाल की आदत को दिखाता हुआ हो, उसमें यूज्ड टू का इस्तेमाल करना है। ये बात, ये कड़ी अगर याद रखेंगे तो यूज्ड टू के इस्तेमाल में कभी दिक्कत नहीं आएगी। इस्तेमाल देखिए, वह क्रिकेट खेला करता था, he used to play cricket, he used to play cricket. So yes guys, ये थी आज की क्लास, और क्लास कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। क्लास बढ़िया लगी, क्लास पसंद आई, क्लास को करिए लाइक, करिए शेयर, चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो जल्दी से कर लीजिए। और बेसिक प्लस Spoken English की ई बुक और इसकी कोर्स के लिए टेलीग्राम पर आ जाइए, मिनी Spoken English कोर्स इसकी ई बुक के लिए टेलीग्राम पर आ जाइए। साथ ही टेलीग्राम पर कैसे आएंगे ये जान लीजिए। टेलीग्राम पर लिखकर सर्च करिए बी बैंकर, मिलेंगे बी बैंकर एजुकेशन सोल्यूशन के नाम से। सबसे पहला सर्च मिल जाएगा, साढ़े तेरह हजार से ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। तो सही चैनल के साथ जुड़िए, जिम्मेदार छात्र बनिए। और नीचे पता नहीं मेरे नाम से चैनल खोल रखे हैं लोगों ने, तो आप ऑफिशियल चैनल पे आए, ज़्यादा बेटर होगा आपको। आ, इस लिंक के जरिए आ सकते हैं, सीधे ज्वाइन बटन पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं, इस नंबर के जरिए आकर ज्वाइन बटन पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। इन तीनों किताबों की अपडेट्स के लिए, साथ ही हमारी किसी भी पेड कोर्स को ज्वाइन करने के लिए, पेड कोर्स जिसके लिए फीस लगती है, ठीक है, पेड कोर्स भी अवेलेबल है, फ्री कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, आपकी मर्जी है, आप जिस, जो, जिस कोर्स को लेना चाहें आप ले सकते हैं। जैसे कि है प्रीमियम Spoken English का कोर्स, बेसिक इंग्लिश ग्रामर का कोर्स, बेसिक इंग्लिश रीडिंग का कोर्स, ये तीनों ही एक्सक्लूसिवली पेड कोर्सेज हैं। इसके अलावा फ्री कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, तो टेलीग्राम पर बस आपको करना है मैसेज कि मैम मुझे फ्री कोर्स चाहिए, मैम मुझे पेड कोर्स चाहिए, फिर हमारे प्रतिनिधि आप तक सही समय पर सही जानकारी उपलब्ध करा पाएंगे। जानकारी मिलने में फिर भी बारह से अड़तालीस घंटों का वक्त लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें और अगर मैसेज कर दिया है निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई जरूर जरूर मिलेगा। क्लियर हो गई बात? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.